आज हम माटी वाली कहानी की समरी कर रहे हैं, जिसे हम Hindi में सारांश भी कहते हैं। माटी वाली कहानी विद्यासागर नौटियाल जी के द्वारा लिखी हुई एक अत्यंत प्रसिद्ध कहानी है, जो टिहरी शहर की है। इस कहानी के माध्यम से लेखक ने टिहरी शहर के विस्थापितों के दर्द दर्द को बताया है। विस्थापित क्या होता है? जिन लोगों के घर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थापित कर दिए जाते हैं या जिन्हें बेघर कर दिया जाता है, उन्हें विस्थापित कहा जाता है। लेखक के अनुसार बुढ़िया अपने सिर पर माटी से भरा कनस्तर बोझ को नीचे उतार कर रख देती है। शहर में हर कोई उस बुढ़िया माई को जानता था। टिहरी शहर का कोई भी घर ऐसा नहीं था जहाँ पर वह लाल मिट्टी ना देती हो। टिहरी वाले उस लाल मिट्टी का उपयोग चूल्हे चौके की लिपाई और मकान के कमरे की दीवारों की लिपाई पुताई के लिए भी किया करते थे। घर घर जाकर माटी बेचने वाली नाटे कद की एक हरिजन बुढ़िया थी वह माई। एक बार माटी वाली ने अपने कनस्तर को सिर पर से उतार कर रखा ही था कि सामने घर से नौ दस साल की एक छोटी लड़की जिसका नाम कामिनी था दौड़ती हुई आई और कहा, मेरी माँ ने कहा है जरा हमारे यहाँ भी आ जाना। जब वह घर पर गई तो घर की मालकिन ने माटी वाली को अपने कनस्तर की माटी कच्चे आंगन के एक कोने में रखने के लिए कहा। उसके बाद मालकिन ने उस बुढ़िया को खाने के लिए दो रोटी ला करके दी और वह रसोई में चली गई। उसके अंदर जाते ही बुढ़िया ने तुरंत अपने सिर पर से डिल्ले के कपड़े उतारा और उसे एक झटके में सीधा कर दिया और दोनों में से एक रोटी उस कपड़े में गांठ बांधकर रख ली। साथ ही मुंह चलाकर खाने का दिखावा करने लगी और मालकिन पीतल के गिलास में चाय लेकर आई तो उसने पास ही जमीन पर रख दी। पीतल का गिलास देख करके उस बुढ़िया ने घर की मालकिन से कहा, तुमने अभी तक पीतल के गिलास को संभाल कर रखा हुआ है, अब तो यह कमी देखने में आता है। तभी घर की मालकिन कहती है कि इस पीतल के खरीदार कई बार हमारे के घर घर के चक्कर काट चुके हैं, लेकिन मैंने इसे बिकने नहीं दिया। बाजार में पीतल के भाव पूछो जरा, दाम सुनकर सिर चकराने लगता है। अब कांसे के बर्तन भी गायब हो गए हैं घरों से। मालकिन आगे कहती है कि अपनी चीज का मोह बहुत बुरा होता है। मैं तो ये सोचकर पागल हो जाती हूँ कि अब इस उम्र में टिहरी शहर को छोड़कर जाएंगे कहाँ।
इतने में माटी वाली कहती है, ठकुराइन जी, जो ज़मीन जायदादों के मालिक हैं वे तो कहीं ना कहीं ठिकाने पर चले जाएंगे, पर मैं सोचती हूँ कि मेरा क्या होगा, मेरी तरफ वाला तो कोई भी नहीं है। लेखक के अनुसार माटी वाली ने चाय ख़त्म करके अपना सामान उठाया और वहाँ से सामने के घर में चली गई। उस घर में भी उसे मिट्टी के बदले में दो रोटियाँ दे दी गई और उसने रोटी को भी बांध लिया। वह सारी रोटियाँ पति के लिए ले जा रही थी और उसे लग रहा था कि वह रोटियाँ देख करके खुश हो जाएगा। माटी वाली का गांव टिहरी शहर से इतना दूरी पर है कि उसे वहां तक पहुंचने में लगभग एक घंटे का समय लग जाता है। रोज सुबह वह अपने घर से निकलकर जाती है। पूरा दिन माटा खान में मिट्टी खोदने और फिर अलग-अलग स्थानों में घरों में ढोने में मिट्टी में उसका समय बीत जाता है और घर लौटते लौटते अंधेरा छा जाता है। उसके पास कोई खेत भी नहीं है। गांव के एक ठाकुर की जमीन पर उसकी झोपड़ी खड़ी है। जमीन के बदले उस गरीब बुढ़िया को ठाकुर के घर बेगार करना पड़ता था। माटी वाली बुढ़िया मन ही मन बोली जा रही थी कि आज वह अपने बुढ़े को केवल रोटियां नहीं देगी, माटी बेचकर जो पैसा आया है उससे वह एक पाव प्याज भी खरीद ली ताकि पति को रोटी के साथ सब्जी भी दे सके। और मन में कई तरह की बातें सोचती, हिसाब लगाती हुई वह अपने घर जाती है। लेकिन बहुत अफसोस की बात है कि रोज की तरह आज बुढ़ा माटी वाली को देखकर चौंका नहीं, और जब उसने उसको छू कर के देखा तो उसे पता चला कि वह तो दुनिया से जा चुका है। टिहरी बांध पुनर्वास के साहब ने जब माटी वाली बुढ़िया से उसके ज़मीन का पेपर मांगा तो वह नहीं दे पाई, क्योंकि उसके पास अपनी कोई ज़मीन ही नहीं थी। वह माटी बेचकर किसी प्रकार से गुजारा किया करती थी। वह माटी बेचकर जो गुजारा करती थी उससे मुश्किल से ही उसका काम चलता था। तत्पश्चात टिहरी बांध के दो सुरंगों को बंद कर दिया गया था। शहर में पानी भर जाने के कारण आपाधापी मचने लगी। शहरवासी अपने अपने घरों को छोड़ करके वहां से भागने लगे। माटी वाली अपने घर के बाहर चिंतित अवस्था में बैठी थी। गांव के सभी आने जाने वालों से एक ही बात कर रही थी कि गरीब आदमी का शमशान कभी नहीं उजड़ना चाहिए। इस प्रकार घर से बेघर हुए लोगों की यह एक मार्मिक कहानी है माटी वाली, और लिखा है विद्यासागर नौटियाल जी ने, और प्रसिद्ध कहानी है ये, जैसा कि मैंने आपको बताया। Thank you for watching.